Jai Bhim friend, my name is Sandeep and you are watching Ambedkarite observation. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे authentic film director, authentic film maker Nagraj Popatrao Manjule के Jhund Film के ट्रेलर की। बहुत कम फिल्में ऐसी होती है जो एक्टर के नाम से नहीं बल्कि डायरेक्टर के नाम से जानी जाती है। 4 मार्च 2022 में 70 mm पर्दे पर रिलीज होने वाली Jhund Film भी कुछ इसी तरह है, जो एक्टर के नाम से नहीं बल्कि डायरेक्टर के नाम से जानी जाती है। वैसे Jhund Film के कथा का मुख्य किरदार विजय बारसे जी है, जिनकी भूमिका अमिताभ बच्चन जी ने की है। अमिताभ बच्चन इतना बड़ा लीजेंड एक्टर होने के बावजूद इस फिल्म को नागराज मंजुले की फिल्म कहा जा रहा है। यह वाकई में नागराज मंजुले के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है, क्योंकि अक्सर Bollywood में देखा जाता है कि जब भी किसी फिल्म में कोई हीरो या कोई हीरोइन होती है तो उस फिल्म को उस हीरो या हीरोइन के नाम से जाना जाता है। जैसे हम कहते हैं कि सलमान की फिल्म आ रही है, शाहरुख की फिल्म आ रही है, अक्षय की फिल्म आ रही है, पर इस फिल्म को यह कहा जा रहा है कि यह फिल्म नागराज की फिल्म है, नागराज मंजुले की फिल्म आ रही है। तो वाकई में यह बहुत बड़ी अचीवमेंट है नागराज मंजुले के लिए। अब बात करेंगे Jhund Film के ट्रेलर की। दोस्तों, जैसे मैंने आपको शुरू में ही कहा था कि नागराज पोपटराव मंजुले एक authentic film maker, authentic film director है, तो उनके फिल्म के ट्रेलर में आपको एक ऑथेंटिसिटी देखने को मिलेगी। जिस तरह से फिल्म में लैंग्वेज का इस्तेमाल किया गया है, जिस तरह से हिंदी एक्सेंट का इस्तेमाल किया गया है, उसमें आपको एक ऑथेंटिसिटी दिखेगी। जिस तरह की लैंग्वेज स्लम में इस्तेमाल की जाती है, जिस तरह के महाराष्ट्रीयन लोग हिंदी का जो एक्सेंट उनके मुंह से निकलता है, उस तरह का एक्सेंट आपको इस मूवी में, इस मूवी के ट्रेलर में सुनने को मिलेगा। अब जिन लोगों को लगता है कि इस तरह की फिल्में Bollywood पहले भी बना चुका है, उन लोगों को मैं बताना चाहता हूं, इस दृश्य को आप देखिए। क्या यह दृश्य आपने कभी Bollywood के पिक्चर में कभी देखा है? दोस्तों, महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा फिल्म इंडस्ट्री के लोग रहते हैं, स्पेशली मुंबई में रहते हैं, और मुंबई में बाबा साहेब अंबेडकर जी की जयंती धूमधाम से मनाई जाती है। जिस तरह से गणेश उत्सव मनाया जाता है, उसी तरह से बाबा साहेब अंबेडकर जी की जयंती भी उतने ही धूमधाम से मनाई जाती है। इतने सारे प्रोड्यूसर, इतने सारे फिल्म मेकर, इतने सारे फिल्म डायरेक्टर होने के बावजूद कभी भी Bollywood के फिल्म में डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर की जयंती सेलिब्रेट होते हुए हमें कभी दिखी नहीं है। इस फिल्म में यह सीन दिख रहा है दोस्तों, यह प्रूफ है कि यह फिल्म बहुत ज्यादा ऑथेंटिक होने वाली है। तो आज तक जितने भी फिल्में बनी है उसमें ऑथेंटिसिटी मिसिंग थी, इस फिल्म में आपको ऑथेंटिसिटी दिखने वाली है। जिस तरह की लैंग्वेज इस फिल्म में इस्तेमाल की गई है वो लैंग्वेज में आपको ऑथेंटिसिटी मिलेगी। जिस तरह के दृश्य इस फिल्म में दिखाए गए हैं उस दृश्य में आपको ऑथेंटिसिटी दिखाई देगी। नॉन फिल्मी लोग आपको इस फिल्म में देखने के लिए मिलेंगे। आपका एक्सपीरियंस काफी अनोखा और काफी डिफरेंट रहने वाला है, इसलिए आपको 4 मार्च 2022 को थिएटर में जाकर इस मूवी को डेफिनेटली देखना चाहिए अगर आप कुछ नया एक्सपीरियंस करना चाहते हैं तो। दोस्तों, नागराज मंजुले जी ने खुद कहा था कि इस फिल्म की कहानी बड़ी सिंपल है। जो विजय बरसे जी है वो एक स्पोर्ट टीचर है जिन्होंने झोपड़पट्टी के बच्चों को लेकर अपनी एक फुटबॉल टीम बनाई और फिर वो स्टेट लेवल पर, नेशनल लेवल पर, फिर इंटरनेशनल लेवल पर उसे लेके गए। तो उनके वजह से उन झोपड़पट्टियों के बच्चों में कुछ परिवर्तन हुआ, किसी की लाइफ सुधर गई। तो यही एक सिंपल कहानी है। पर यह मत भूलिए कि इसकी पटकथा मैं लिख रहा हूँ और इसमें बहुत सारे सरप्राइजेस आपको मिलने वाले हैं। यह बात खुद नागराज मंजुले जी ने कही है। तो वो सरप्राइज क्या होंगे यह जानने के लिए हमको थिएटर में जाना होगा और इस मूवी को देखना होगा, तब हमको पता चलेगा कि नागराज मंजुले क्या हमें सरप्राइज देने वाले हैं। क्योंकि नागराज मंजुले जी की फिल्म है और सिर्फ ट्रेलर से फिल्म में क्या होगा इसका अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। नागराज मंजुले जी की फिल्म है मतलब सोशल मैसेज दिए बगैर यह फिल्म खत्म तो होने वाली नहीं है। इस फिल्म में से नागराज मंजुले कुछ ना कुछ सोशल मैसेज डेफिनेटली इस समाज को देंगे, क्योंकि फिल्में समाज को आईना दिखाने के लिए होती है। और नागराज मंजुले एक अकेले ऐसे फिल्म डायरेक्टर है जो महाराष्ट्र से है, जो फिल्म के माध्यम से समाज को आईना दिखाने का काम करते आए हैं और इस फिल्म में भी समाज को आईना दिखाने का काम नागराज मंजुले डेफिनेटली करेंगे, यह हम उम्मीद करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, नमो बुद्धाय।